नमस्कार गरम पाणया मदे एकतास ही भीजाउन गेऊ शकता थोड़ शी डाल भीजाउन गीतली की शिजाईला जास्त वेल लागत नहीं आता ही डाल आपलेला कुकर मदे टाकाईची आहे तैसो बत पानी सुध्धा टाकाईचा है एक कप डाल गितली होती, तैला दोन कप इथी मी पानी टाकून गितलीला है तैसो बत जितरे आपलेला काही खड़े मसाले टाकाईचा है तै आमादे दोन भेंडी विलाईचा दोन तेजबत तेच पतयाची पाना गितलीली आहे आनि दोन दाल चे नीचे तुक्डे गित लिया है है थोड़ोषे खडे मसाले या ओमधे टाकली के अचसा फ्लेवर्स हूआ है तो डाली मदे छान होता है अर्धा चम्बस हड़ टाकून गित लिया है आनि एक छोटा चम्बस ओमदे तेल टाकले लिया है मज़े डार जी आए ती छान सोफ्ट शिज़ला जते आथा कुकर सा जाकन लोँन अपलेला मीडियम ग्यास वर्ती दोन शिट्ट्या काड़ून गहचा है आथा कुकर चा शिट्ट्या होता है डार शिज़ता है तो परेंतापन पालक जी आए ती कट करून गेए को अदिन आधर गनली के प्रिसक्राइक बिषिट शबिंगे लेवाद में में और फरोगिपन केको ,rikeुड़ गरम जालकी तो आधार छम्मा जीरे आणी ऐर्धा छम्मा ज मोहरी टाकुन गेजी सिर जिर मोहरी छान फुटाएला लागला की कांधा टाकाए सा है एक मोठया काराचा कांदा मी बारिक चिरुन यामदे टाकलेला है आता कांदा जो आहे तो आपलेला थोड़ सा लालसर रंग यही परेंत परतुन गेचा है ग्यास इते मोठा सा है मोठा ग्यास वर्तिस कांदा परतवाईचा है बगा, कांदयाचा रंगा बदलैला लागलेला है, थोडसा लालसर झालेला है, और इत्थे अपलेला एक चम्मज आलालस्ना कि पेश टाकुन गेँचिया है, औरंड़ी बाच्छा सीमीटाली मीटार बारी चिरुना, आटा ही थूद सपरटुन्य सास अपलेला आणि अंतर यांदे जी रैगुलर अपले मसाले आए ड्राए मसाले दे टाकाई कहें तर एक ते देढ़ चम्मस लालतिक टाक लेला है सविनुसर या मदे मेड टाकाई साँ है एक चम्मज धने पाउड़ टाकाईची है त्यान अंतर पाउजम चा हड़़ट टाकून गेतली लिया है अपन डाइ मदे सुता हड़़ट वापर लिया है त्या मुड़़े एथे हड़़ट कमिस वापर लिया है एक चम्मस या मदे गरम मसाला टाक लेला है आनि आरधा चम्मस कसुरी में थी टाकून गेतली लिया है आता है मसाले आपलेला व्यवस्तित मिक्स करून गेचे है व्यवस्तित परतून गेचे है आनि नंतर या मदे जी अपन पालक कट करून धे उल्योती थी टाकून गेचे ह आणी wines उद्धा व्यवस्तीत मिक्स करुण गेची आहें आता सीछं कर दोड़ ला सकाका गार्व एक अलक दोड़ा लाक आता सालनी आप्लैव ज़ंगे उचीछा। बगाँ पास्मेंट जाले लिया है पालक जी आहे ती अगदी छान शिजले गेली लिया है एकदा वेवस्तित मिक्स करूँगे जाहे आणि आता जी डाल आपन शिज़ा उन गेतली होती ती डाल यामधे टाकून गेजे आणि या सोवतास इथे मी अरधा का पाने सुधा टाक जी लिया है वैवस्तित आला मिक्स करूँं गेजा आए बगाँ एकदा वैवस्तित मिक्स करूँँगे जाला कि या लिया जाकून पुन्हा तीन ते चार मिनिटा शिज़ान गेजा है मनजे मस्तालें चे सक्ड़े फ्लेवर भाजी मदे छान उतर लेजा तक तर याले लिय आथा यामधे एक चम्मज जीरे टाकाईचा है त्यानंतर सात्ते आठ लसुन पाकला अगदी बारिक चिरून यामधे टाकून गितले ले आहे पाउचमचा हिंग टाकाईचा है एक चमचा यामधे कश्मेरी मिर्च पाउडर टाकाईचे है आणि त्यासोबदस अगदी आफ्ड़ी जालेला है हाथ दड का बाजी वर्ति टाकुन गईजा है आणि याला हलक्या हाताने मिक्स करोण गईजा है आता तुम्हें इते भाजी चा रंगभगु शकता की चान अलेला है या वर्ति ठोडशी बारेक चितलेली कोथिम बेटाकुन गेटली लिया है तर अग्दी धाबा स्टाइल अपली चनाडार पालक रेडी जाले लिया है गैस बंद के लिला है मी भाजी आपन सर्फ करूण गे हुए तर ही भाजी खाईला खुप टेस्टी लगते तर ही भाजी तुम्ही भाता पर उबर खाऊ शकता पोड़ी पर उबर सुद्धा ही खाईला अप्रतीम लागते तर एकदा तुम्ही ही चनाडार पालक ची भाजी नक्की ट्राय करूण बगा तुम्हाला नक्की आउडेल तर कशी वाटली तुम्हाला ही धाबा स्टाइल चनाडार पालक ची रेसिपी मला कॉमेंट मते सांगायला विसरू नका वीडियो जर आवडला असेल तर चानलला लाइक शरा नी सब्सक्राइब नक्की करा मी बेटते तुम्हाला अशासिका नविन वीडियो बरोबर तो परेंत बाइब बाइ